नमस्कार, Sports Fact देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक भारद्वाज। भारत बनाम वेस्टइंडीज के बीच खेले जा रहे टी ट्वेंटी मुकाबलों में rohit sharma तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के दौरान रिटायर्ड हट हुए थे। जी हां, जिस तरीके से rohit sharma के मांसपेशियों में खिंचाव की शिकायत आई थी, उसके बाद से वो मैदान से बाहर हो गए। मैदान से बाहर जाने के बाद ही लगातार ये कयास लगाए जाने लगे कि क्या rohit sharma उस मुकाबले में वापस आएंगे खेलने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। rohit sharma वापसी नहीं की rohit sharma ने मैदान पर उस मुकाबले में। उसके बाद लगातार चर्चाएं ये होने लगी कि क्या rohit sharma आने वाले जो दो टी ट्वेंटी मुकाबले हैं जो कि अमेरिका में खेले जाने वाले हैं, क्योंकि वेस्टइंडीज में तीन टी ट्वेंटी मुकाबले खेले गए, आने वाले हैं जो छह और सात अगस्त को जो बचे दो टी ट्वेंटी मुकाबले हैं वो अमेरिका में खेले जाएंगे। और ऐसे में अमेरिका के फ्लोरिडा में इस दोनों टी ट्वेंटी मैचों का आयोजन होगा। और ऐसे में कयास से लगाया जा रहे हैं क्या rohit sharma जो है वो बचे दो टी ट्वेंटी मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे या नहीं आएंगे, क्योंकि देखिए सवाल बहुत गंभीर है। अगर rohit sharma के फिटनेस की बात की जाए तो आपको पता है इसके पहले हैमस्ट्रिंग इंजरी से rohit sharma जो है जूझ रहे थे, उसके बाद कोविड निगेटिव होने के बाद आइसोलेशन पूरा किया rohit sharma ने, उसके बाद Team India के साथ टी ट्वेंटी स्क्वाड में थे और बतौर कप्तान जो है Team India को लीड भी किया है। और अब तक के तीन टी ट्वेंटी मुकाबले खेले गए जिसमें रोहित की कप्तानी ने भारतीय टीम ने दो एक से अभी फिलहाल लीड बनाई हुई है। और rohit sharma के fitness update को लेकर आपको बता दें, जी हां, rohit sharma जो है बचे दो टी ट्वेंटी मुकाबले जो है उसमें खेलते हुए नजर आएंगे। ये खबर, ये अपडेट जो आई है कहीं ना कहीं rohit sharma के फैंस के लिए और भारतीय क्रिकेट फैंस के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी के तौर पर इसे करार दिया जा सकता है, क्योंकि देखिए आखिरी जो दो टी ट्वेंटी मुकाबले हैं वो निर्णायक मुकाबले के तौर पे साबित होंगे। पहले अगर देखा जाए तो rohit sharma एंड कंपनी यानी Team India अगर चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला अगर जीतती है तो Team India तीन एक से जो है सीरीज में लीड बना लेगी। उसके बाद अगर आखिरी टी ट्वेंटी मुकाबला जो है अगर वेस्टइंडीज जीतती भी है तो भारतीय टीम को तीन दो के जो है वहां पे फासला रहेगा। फिर भी भारतीय टीम एक मुकाबला ज्यादा जीती रहेगी तो सीरीज जो है भारतीय टीम अगला मुकाबला जीतने के साथ ही जीत सकती है। लेकिन अगर चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला वेस्टइंडीज की टीम जीतती है तो भारतीय टीम के लिए थोड़ी परेशानी हो जाएगी। दो दो से जो है टी ट्वेंटी सीरीज वो बराबरी पर आकर खत्म होगा। और पांचवें टी ट्वेंटी मुकाबले में जो लगातार हम रोटेशन सिस्टम की बात करते हैं, टीम में बाकी जो बेंच पे प्लेयर्स हैं उनको टीम के प्लेइंग इलेवन का हिस्सा बनाने की जो कवायद होती है भारतीय टीम की, जब तब होती है जब सीरीज जो है वो सिक्योर कर लिया जाता है टीम के द्वारा जीत कर। तो ये मौका जो है भारतीय टीम को तभी मिल पाएगा पांचवें और आखिरी टी ट्वेंटी में बेंच पे बैठे प्लेयर्स को मौका देने का, जब भारतीय टीम चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला जीतकर सीरीज पे अपना कब्जा कर लेगी। तीन दो, तीन जो है तीन एक की जो बढ़त है वो भारतीय टीम के पास हो जाएगी। तो ऐसे में भारतीय टीम के पास ये एक मौका होगा कि कप्तान rohit sharma जो चौथे और पांचवें टी ट्वेंटी में खेलने के जिनके अब हरी झंडी जो है वो लगभग मिल चुकी है, चौथे और पांचवें टी ट्वेंटी में rohit sharma खेलते हुए दिखाई देंगे और मैदान पर उनकी एक बार फिर से वापसी, अपने फिटनेस को वापस हासिल करके मांसपेशियों में जो खिंचाव की शिकायत थी उससे उबर चुके हैं rohit sharma. और ये कहीं ना कहीं सुकून सिर्फ टी ट्वेंटी मुकाबलों के दौरान के लिए नहीं है, आने वाले जो एशिया कप के मुकाबले जिसमें सबसे दिलचस्प मुकाबले का इंतजार भारत बनाम पाकिस्तान को लेकर है, उस मुकाबले को लेकर कहीं ना कहीं rohit sharma की ये जो वापसी हो रही है बाकी के दो टी ट्वेंटी मुकाबलों में, ये Team India के लिए और साथ ही साथ भारतीय क्रिकेट फैंस के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी होगी। आपको rohit sharma के इस हेल्थ अपडेट को जानकर कितनी खुशी हुई और rohit sharma वापसी कर रहे हैं, वानी दो बाकी जो टी ट्वेंटी मुकाबले बचे उसमें खेलते हुए नजर आएंगे, इसको लेकर आपको जो कुछ भी कहना और साथ ही साथ संभावित बदलाव जो आपको लगता है जो जिन खिलाड़ियों को प्लेइंग इलेवन में मौके मिलने चाहिए उनका भी नाम आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और साथ ही साथ हमारी ये वीडियो, हमारे अपडेट अच्छा लगे आपको तो प्लीज Sports Fact चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।